नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत साहित्यशास्त्र इकाई तीन में हम पढ़ रहे थे रस निष्पत्ति के बारे में इससे पहले, और उससे पहले हमने अपने जो सात आठ लेक्चर्स इससे पहले हो गए हैं उसमें हमने आपका जो Kavyshastr है उसके जो संस्कृत के आचार्य हैं, आपके जो पाश्चात्य विचारक हैं, उनके बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें पढ़ ली हैं। तो आप चाहें तो उन लेक्चर्स को एक बार देख सकते हैं। इकाई तीन के नाम से हमारी प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ पर हमने सिस्टमेटिक तरीके से आपको नंबरिंग वाइज जो है, नंबर वाइज जो है हमारे लेक्चर इस पर बने हुए हैं। तो आज हमारा जो रस संप्रदाय के अंतर्गत आखिरी जो इसमें हमारा भाग बच गया था साधारणीकरण का, तो आप देखते हैं कि यूजीसी नेट की परीक्षा में साधारणीकरण के संबंध में बहुत सारे प्रश्न कई बार पूछे जाते हैं। कई बार कथन पूछा जाता है कि किसने साधारणीकरण माना है कि विभावादि का होता है या आलम्बनत्व धर्म का होता है। ये सारी चीज़ें हम आज के लेक्चर में discuss करने वाले हैं। तो साधारणीकरण का जो टॉपिक है ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए, क्योंकि इससे बहुत बार परीक्षा में प्रश्न पूछे गए हैं। तो पूरा का पूरा लेक्चर हमारा इसके ऊपर ही आज रहने वाला है। और इससे पहले हमने रस निष्पत्ति पढ़ लिया है। अगर आप चाहते हैं कि वो लेक्चर्स आपने पहले देखना है तो आप नाइन्थ पार्ट इसका ज़रूर देख सकते हैं, क्योंकि ये दोनों आपस में ही कनेक्टेड हैं। हालांकि हमने साधारणीकरण के संबंध में हल्की सी बात वहाँ पर कर ली थी कि जो आपके भटनायक हैं उन्होंने साधारणीकरण के बारे में कुछ चीज़ें कही हुई थी। तो चलिए अब विस्तार से जान लेते हैं कि साधारणीकरण क्या है। तो शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले यहाँ पर हम साधारणीकरण के बारे में देख लेते हैं कि क्या चीज़ है साधारणीकरण। तो देखिए, अगर सिंपल वे में देखा जाए आपका साधारणीकरण क्या है, जब भी आप कोई नाटक या आपका काव्य है या आप किसी मूवी का उदाहरण ले सकते हैं, आपका सीरियल का उदाहरण ले सकते हैं कि जब कोई उसका अभिनेता उस नाटक को कर रहा है, उस रियल कैरेक्टर के बारे में बता रहा है कोई कहानी, तो जो कैरेक्टर, जो अभिनेता उस अभिनय को कर रहा है, जब वो उस एक्ट को करते करते आपको रियल में ये रियलाइज़ करवा दे कि वो वास्तव में क्या है, वो राम है या वास्तव में ही वो आपका जो जिसका कैरेक्टर वो कर रहा है, है ना, भाग मिल्खा भाग मूवी का जैसे उदाहरण, मिल्खा सिंह का वो कैरेक्टर वहाँ पर कर रहा है, तो जब उस चीज़ को एक तरीके से वो सही तरीके से उसके साथ क्या कर देता है, अपना तारतम्य बिठा देता और दर्शक ये समझना शुरू कर देते हैं कि ये वास्तव में क्या है, उसका ही एक्ट कर रहा है, वही अपने आप में क्या है, एक साधारणीकरण होना है, है ना, कि उसने उसको साधारणीकृत कर दिया कि वास्तव में उसके इमोशन उसके नहीं है, वो ठीक उसके हैं जिसने वो रियल में वो लाइफ जी हुई है। तो यही है साधारणीकरण इन शॉर्ट वे में। तो चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं कि ये लिखा क्या है कि देखिए, भावों का व्यक्ति विशेष से आबद्ध न रहकर मुक्त हो जाना साधारणीकरण कहलाता है। इसे असाधारण का साधारण रूप ग्रहण करना भी कहा जाता है। तो देखिए, जो चीज़ मैंने आपको पहले बता दी वही चीज़ यहाँ पर इन्होंने कही है कि जो भी आपके भाव हैं व्यक्ति विशेष से आबद्ध न रहकर मुक्त हो जाना। तो वही व्यक्ति विशेष क्या है, मतलब जैसे आपका जो हमने अनुकर्ता पढ़ा था ना, जो नट है, मतलब वो क्या है, वो व्यक्ति विशेष न रहकर क्या होता है, उससे वो मुक्त हो जाता है और वो कहाँ पर जाता है, आपका रियल जो पौराणिक पात्र है उससे हम उसका तादात्म्य बिठा लेते हैं। तो यही बात क्या है, साधारणीकरण कहलाती है। और इसे जो असाधारण, असाधारण ही होते हैं ना वो लोग, ठीक है, उसका साधारण रूप में ग्रहण करना ही कहा जाता है। आगे देखिए जो डॉक्टर बूचर हुए हैं, आपके जो पाश्चात्य विचारक हुए हैं, इन्होंने इस ओर इशारा करते हुए क्या कहा है, तो ये कहते हैं the spectator is lifted out of himself, he becomes one of the tragic sufferer and through him with humanity at large. तो देखिए इनके कहने का मतलब क्या था कि आपका जो साधारणीकरण है उसकी स्थिति में क्या हो जाता है, जो आपके नाट्य दर्शक हैं, जो चीज़ मैं आपको पहले बता रहा था वही चीज़ यहाँ पर इन्होंने बताने की कोशिश की है। देखिए कि नाट्य दर्शक अपने स्वार्थ संबंधों से पूर्णतः ऊपर उठकर पीड़ित नायक से अपना पूर्ण तादात्म्य स्थापित कर लेता है। इस रूप में उसका ऐक्य संबंध मानव मात्र के साथ स्थापित हो जाता है। तो देखिए ये कहने का क्या मतलब है यहाँ पर कि आपका जो साधारणीकरण है उसमें क्या होता है कि जब आपका जो उस स्थिति में जो नाट्य का दर्शक है, ठीक है, वो क्या कर देता है, अपने स्वार्थ संबंधों से वो ऊपर उठ जाता है, ठीक है, वो एक तरीके से तारतम्य बिठा लेता है किसके साथ, जो हीरो है आपके फिल्म का, है ना। आपको लगता है कि वो विलन का क्या करे, खात्मा कर दें, और आप पूरे के पूरे एग्रेशन और जोश के साथ, है ना, उसी वे में, उसी इंटरेस्ट के साथ उस चीज़ को देखते हैं। ऐसा लगता है कि ये चीज़ क्या है, वास्तव में होनी चाहिए, ठीक है। तो यही क्या है, साधारणीकरण माना जाता है, ठीक है। और पीड़ित नायक से वो अपना पूरा तादात्म्य बिठाता है, ठीक है। उसकी पीड़ा को हम कुछ पल के लिए क्या मानने लग जाते हैं कि वो हमारी पीड़ा है, और हम भी विलन के प्रति आक्रोश पैदा करते हैं। और जब आप लोगों के साथ शायद ये बात पहले बचपन में हुई होगी कि आप अगर गुलशन ग्रोवर को विलन का रूप करते देखेंगे तो आप उसको रियल लाइफ में भी वैसा ही मानने लग जाते हैं कि वो बहुत गंदा है। तो ये सब का सब क्या है, वो आपकी साधारणीकरण की वजह से ये देखा जाता है। तो यही सिंपल वे में समझने के लिए साधारणीकरण इतना सा ही है। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं कि जो आपका साधारणीकरण है ये कैसे इसका आविर्भाव हुआ है या कहाँ कहाँ किस किस विद्वान ने कौन कौन सी चीज़ें इसमें कही हुई हैं। तो देखिए ये चीज़ हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि जो सबसे पहले साधारणीकरण का उल्लेख किसने किया है, ये जो अगर पूछा जाए कि सबसे पहले साधारणीकरण का उल्लेख कहाँ पर मिलता है तो भट्टनायक ने इसका उल्लेख किया हुआ है। तो देखिए इसमें हमने मम्मट का काव्य प्रकाश और अभिनव गुप्त का जो अभिनव भारती रचना मानी जाती है उसमें उल्लेख हुआ है। और आपके जो भट्टनायक हैं इनकी कोई निश्चित रचना हमें देखने को नहीं मिलती है, है ना। इनका जो सिद्धांत रहा है वो भुक्तिवाद या फिर उसको भोगवाद भी कहा जाता है। ये चीज़ भी आपको इनके संबंध में पता होनी चाहिए। अक्सर यही प्रश्न पूछा जाता है, है ना, जो आपका रस निष्पत्ति के संबंध में होता है कि भोगवाद भुक्तिवाद का सिद्धांत किसने दिया है, उत्पत्तिवाद किसने दिया है, अनुमितिवाद किसने दिया है, या फिर आपका जो दूसरी चीज़ें हैं जैसे अभिव्यक्तिवाद है वो किसने दिया हुआ है। तो एक चीज़ तो ये है कि सबसे पहले साधारणीकरण का उल्लेख किया है भट्टनायक ने।
ठीक है, लेकिन इसको व्यवस्थित ढंग से किसने प्रतिष्ठित किया है, ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है। इस चीज़ को फोकस किया जा सकता है क्योंकि डे बाय डे हम देखते हैं कि यूजीसी नेट की जो परीक्षा है वो ज़्यादा टफ होती जा रही है। ठीक है, तो ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो एक दूसरे से कनेक्टेड हैं वही पूछे जाने की संभावना होती है। तो इसलिए इस चीज़ को आपने ज़्यादा याद रखना है कि जिसे व्यवस्थित ढंग से किसने किया है, अभिनव गुप्त ने इसको व्यवस्थित ढंग से प्रतिष्ठित किया है, है ना। तो ये चीज़ आपने याद रखना है। आगे देखिए, साधारणीकरण सिद्धांत अत्यंत व्यापक है। ठीक है, पर साधारणीकरण किसका किसके साथ होता है, इस संबंध में विद्वानों में मतभेद हैं। ठीक है, तो कुछ लोग क्या कहते हैं कि जैसे अभी मैंने आपको बताया कि वो क्या है कि आपका जो पौराणिक पात्र है उसके साथ वो क्या कर देता है, तादात्म्य बिठा देता है। उसकी पीड़ा को जब कोई आपका पात्र करता है, हम समझ लेते हैं कि वो उसी की पीड़ा है। तो कुछ एक मानते हैं कि ये इसके साथ संबंध है, साधारणीकरण उसका होता है। ठीक है, कुछ विद्वान मानते हैं विभावों का साधारणीकरण। विभाव हमने पहले ही पढ़ लिए थे, तो उसको मैं आप समझता हूं कि यहाँ पर बताने की जरूरत नहीं है। जितने भी आपके कारण हैं उनके साथ तादात्म्य बिठाना क्या है, आ, मतलब उनका क्या होता है, साधारणीकरण होता है। कुछ लोग ऐसा मानते हैं। आगे हम विस्तार से जानेंगे कि कौन किसको मानता है। कोई आश्रय के साथ तादात्म्य तादात्म्य की बात करता है, तो ये भी हमने अभी बता दिया कि आश्रय के साथ तादात्म्य की बात करता है। कोई सब प्रकार के संबंधों की स्वतंत्रता की बात करता है कि सब प्रकार के जो बंधन है, जो स्वतंत्रता है, उसके साथ क्या करता है, उसकी बात करता है। और कोई पाठक अथवा प्रेक्षक के अंतस में ही इसकी स्थिति को अंतर्निहित स्वीकार करता है। कुछ लोग कहते हैं कि साधारणीकरण कहाँ पर होता है, जो आपके पाठक हैं या फिर आपके जो प्रेक्षक हैं वही क्या हैं, उनके अंतस में ही इसकी स्थिति अंतर्निहित होती है, वही आपका क्या है, रस है, रस का साधारणीकरण माना जाता है। तो ये चीज़ें थी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये कि सर्वप्रथम भट्टनायक ने इसका उल्लेख किया, उसके बाद किसने व्यवस्थित ढंग से इसको किया, वो अभिनव गुप्त ने किया है। साधारणीकरण के संबंध में अलग अलग मत हैं, हो सकता है इनमें पूछा जाए कि किसी ने विभावादि का माना है, किसी ने आश्रय के साथ तादात्म्य की बात की है, तो किसी ने आलम्बनत्व धर्म का माना है, किसी ने साहित्य के चित्त का माना है। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए अब हम विस्तार से और सिस्टमेटिक तरीके से जान लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे आपके जो भट्टनायक हुए हैं, जो साधारणीकरण के, आप इनको जनक भी कह सकते हैं, कि वो इसके संबंध में क्या कहते हैं। तो देखिए, भट्टनायक ने विभावों के पूर्णतया साधारणीकृत होने के साथ साथ स्थायी भावों के विशेष संबंधों से संयत होने को साधारणीकरण की स्थिति कहा है। तो सिंपली ये कहना ये चाह रहे हैं कि विभावादि का ही क्या होता है, साधारणीकरण होता है। ये बात किसने मानी है, ये भट्टनायक ने मानी है। तो आपने इस चीज़ को यहाँ से नोट डाउन कर लेना है कि भट्टनायक ने किसका माना है, विभावादि का आपका साधारणीकरण माना है। ठीक है, विभावों की पूर्णतः साधारणीकृत होने के साथ जो स्थायी भावों के विशेष संबंधों से संयत होने का नाम ही क्या दिया है, साधारणीकरण की स्थिति मानी गई है।
तो भट्टनायक साधारणीकरण होने तक की प्रक्रिया में तीन शक्तियां रहने की कल्पना उद्भावित करते हैं। तो वो तीन शक्तियां कौन कौन सी है? अभिधा, भावकत्व और भोजकत्व। तो ये हमने पीछे वाले लेक्चर में अच्छे से discuss कर लिया था कि विभावाद जो आपके साधारणीकरण होने के लिए उन्होंने कितनी शक्तियां या व्यापार कार्य व्यापार माने हैं, तीन माने हैं। तो वो कौन कौन से हैं? देखिए, अभिधा, भावकत्व और भोजकत्व। तो अभिधा में शब्दार्थ का बोध है ना कराया जाता है, ठीक है। उसके बाद आपका भावकत्व में जो साधारणीकृत होती हैं आपके विभाव, अनुभाव और स्थायी भाव, है ना, तो वो क्या होते हैं इसमें भावकत्व के जरिए ही वो साधारणीकृत हो जाते हैं। साधारणीकृत होने से क्या मतलब था कि वो व्यक्ति विशेष से जुड़ करना क्या होते हैं आपका मुक्त और सामान्य होने लगते हैं जो आपके भाव होते हैं, ठीक है। तो वो किसी एक व्यक्ति के नहीं रहते, किसके हो जाते हैं वो जनमानस के, या आप यूँ समझ जाते हैं कि वो अपने पराये के भाव से एक तरीके से मुक्त हो जाते हैं। आखिर में जो भोजकत्व की इन्होंने बात की थी, देखिए इसमें कौन सी चीज़ है भोजकत्व में, तो साधारणीकरण के पश्चात जो आपका हृदय है वो सत्वगुण से, मतलब अच्छे विचारों से एक तरीके से भर उठता है तथा लोक की जो क्षुद्रताएं हैं उनसे परे वो अलौकिक अवस्था में चला जाता है, ठीक है। तो यहाँ से मतलब वो ऊपर उठ जाता है इन सब चीज़ों से, एक तरीके से मोह माया से, है ना। तो जहाँ पर भोज भोजकत्व के द्वारा ही क्या है रस को भोगा जाता है, ये आपका भोजकत्व के अंतर्गत आता है। तो ये तीन अवस्थाएं भट्टनायक ने मानी है साधारणीकरण के संबंध में, है ना, कि यहाँ होने साधारणीकरण होने तक की जो ये तीन प्रक्रियाएं रहने की कल्पना वो करते हैं। ये चीज़ आपने याद रखना है। हो सकता है इन तीन चीज़ों को फोकस किया जाए, अभिधा, भावकत्व और भोजकत्व को जो है ये किसने उद्भावित किए हैं, ठीक है, साधारणीकरण होने तक की प्रक्रिया में। तो ये चीज़ आपने भट्टनायक के अनुसार बतानी है। साधारणीकरण से पड़ने वाले प्रभाव को निज मोह संकटता निवारण कहा। तो देखिए भट्टनायक क्या कहते थे, साधारणीकरण से जो प्रभाव पड़ता है उसको इन्होंने माना कि निज मोह संकटता का निवारण या निवारणीकरण, ठीक है। तो इसका तात्पर्य उन्होंने वही चीज़ मानी थी जो हमने ऊपर कह ली है ना, कि जो आपका नाटक है प्रेषण के समय दर्शक जब क्या करते हैं, स्व और पर की स्थिति से ऊपर उठकर अधिक तन्मय और तल्लीन हो जाते हैं, तो वही आपका निज मोह संकटता का निवारण। सिंपल आप चीज़ों को समझ रहे होंगे कि जो चीज़ मैंने आपको पहले बता दी है उसी चीज़ को इन्होंने थोड़ा सा घुमा फिराने की कोशिश कही हुई है और फिलहाल बात वही है, ठीक है, कि अपने और पराये की स्थिति से वो ऊपर उठकर क्या हो जाता है, अत्यधिक तन्मय और तल्लीन हो जाता है, उसे किसी चीज़ से कोई लेना देना नहीं रहता है साधारणीकरण की स्थिति में। तो साधारणीकरण को रसास्वाद से पहले की प्रक्रिया माना जाता है। ये भी कौन मानते हैं, ये आपके जो भट्टनायक हुए हैं उन्होंने इस चीज़ को माना है, ठीक है। तो इसको आपने याद रखना है कि जो भावकत्व व्यापार में सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण होने के कारण इसको क्या माना जाता है, इन्होंने माना है कि साधारणीकरण को उसकी आत्मा या प्राण कहा जाता है। तो साधारणीकरण को किसने माना है, भट्टनायक ने प्राण या आत्मा माना है। ये चीज़ भी इसमें इंपॉर्टेंट है। और ये था भट्टनायक का साधारणीकरण कि भट्टनायक क्या क्या चीज़ें मानते हैं, है ना। तो यहाँ से आपने एक तो ये निज मोह संकटता वाला नाम याद रखना है, निज मोह संकटता निवारण कहा किसने, ये आपके भट्टनायक ने कहा, ठीक है। फिर साधारणीकरण होने तक की प्रक्रिया में जो तीन शक्तियां रहती हैं वो कौन कौन सी हैं, अभिधा, भावकत्व और भोजकत्व। तो ये भी आपने याद रखना है, भट्टनायक ने कहा है। भट्टनायक ने इसका उद्भावन किया है और उसके बाद ज़्यादातर इसको प्रतिष्ठित करने का श्रेय किसको दिया जाता है, वो अभिनव गुप्त को दिया जाता है। तो चलिए अब हम अभिनव गुप्त के बारे में जान लेते हैं कि वो क्या मानते हैं आपके साधारणीकरण के संबंध में। तो देखिए, साधारणीकरण शब्द और अर्थ की व्यंजना शक्ति के माध्यम से हृदय को रसास्वादन होता है। तो ये चीज़ आपने पहले लेक्चर में हमने बताई थी आपको कि जो अभिनव गुप्त हैं उनका जो सिद्धांत है वो कौन सा अभिव्यक्तिवाद है, और अभिव्यक्तिवाद में इन्होंने कौन सी चीज़ मानी थी, देखिए कि व्यंग्य और व्यंजक का संबंध इन्होंने माना है। तो यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि शब्द और अर्थ की व्यंजना शक्ति के माध्यम से सहृदय को रसास्वादन होता है। तो इससे आप एक चीज़ ये समझ सकते हैं कि आपके जो अभिनव गुप्त हुए हैं ये किसको मानते हैं, व्यंजना शक्ति से हम साधारणीकरण को मानते हैं। नेक्स्ट देखिए कि विभावादि के साधारणीकरण को स्वीकार करते हुए वे साधारणीकरण के एक अन्य स्तर की बात करते हैं। तो देखिए इन्होंने क्या किया है, आपका जो साधारणीकरण के एक अन्य आपका स्तर की बात ये कर रहे हैं। तो वो कौन सा स्तर है, देखिए सहृदय के व्यक्तित्व बंधन की समाप्ति। ठीक है, कि जो आपका सहृदय है उसके व्यक्तित्व बंधन की उसमें क्या हो जाती है, समाप्ति हो जाती है। और एक चीज़ हमने पहले इसमें और पढ़ ली थी कि जो अभिनव गुप्त हैं वो क्या मानते हैं कि हर कोई व्यक्ति जो है वो सहृदय नहीं हो सकता है ना, उसको रसास्वादन करने के लिए उसके पास क्या होना चाहिए, उसकी क्षमता भी होनी चाहिए। तो इसलिए इसने सबको सहृदय नहीं माना है। तो ये कहते हैं सहृदय के व्यक्तित्व बंधन की उसमें क्या हो जाती है, समाप्ति हो जाती है। तो बंधन जो हमने पहले भी पढ़ा, स्व और पराय के बंधन से उसने मुक्ति होने कहा, नाम क्या दिया है, साधारणीकरण दिया है। वही चीज़ यहाँ पर थोड़ी सी उन्होंने कंटिन्यू की है। आगे ये कहते हैं कि व्यक्तित्व बंधन से मुक्त होना ही स्थायी भाव का साधारणीकरण माना जाता है। तो जैसे तो आपके भट्टनायक थे, देखिए उन्होंने विभावादि के साधारणीकरण का मत प्रस्तुत किया था, है ना। जो आपके अभिनव गुप्त है उसे स्वीकार करते हुए साधारणीकरण के एक अन्य स्तर की बात कर रहे हैं, जो मैंने यहाँ पर आपको बता दी कि व्यक्ति बंधन की समाप्ति है और जो आपका साधारणीकरण है वो विभाव विभावादि के साथ साथ स्थायी भाव का भी होता है और स्थायी भाव के साधारणीकरण से ही विभावादि का साधारणीकरण होता है। ठीक है, ये चीज़ आपने इसमें याद रखनी है। और लास्ट में देखिए कि आलम्बनत्व धर्म के साधारणीकरण पर उन्हें विशेष आस्था नहीं है। तो अगर आलम्बनत्व धर्म की बात की जाए तो वो किसने कही है, वो इन्होंने नहीं कही है। तो ये चीज़ को भी याद रखना ज़्यादा ज़रूरी है कि जो आपके अभिनव गुप्त हैं उन्होंने क्या है, आपका जो है आलम्बनत्व धर्म का इसमें साधारणीकरण नहीं माना है। ये चीज़ आपने याद रखनी है। तो ये था अभिनव गुप्त के अनुसार कि आपके जो जो साधारणीकरण है उसके संबंध में इन शॉर्ट वो क्या कहते हैं कि सहृदय का साधारणीकरण होता है। तो ये है देखिए, सहृदय की व्यक्तित्व बंधन की समाप्ति, व्यक्तित्व बंधन से मुक्त होना ही स्थायी भाव का साधारणीकरण है। तो इन शॉर्ट आपने याद रखना है कि जो सहृदय का साधारणीकरण होता है, तो पहले भट्टनायक ने क्या कहा, विभावादि का साधारणीकरण होता है। यहाँ पर ये कहते हैं कि विभावादि का साधारणीकरण न, न होकर किसका होता है, सहृदय का साधारणीकरण मानते हैं अभिनव गुप्त। ठीक है, तो ये था अभिनव गुप्त का मत। आगे है देखिए, इसके पश्चात जो साहित्य दर्पण के रचयिता माने गए हैं आपके जो आचार्य विश्वनाथ हैं। हालांकि इससे पूर्व जो धनंजय और जो धनिक हुए हैं उन्होंने भी थोड़ी बहुत चीज़ें कही हैं, लेकिन वो अपने से पूर्व के जो विद्वान हमने अभी पढ़ लिए आपके जो चाहे भट्टनायक हो चाहे अभिनव गुप्त हो, उन्होंने जो चीज़ें कही हैं उनको ही इन्होंने ज़्यादातर फोकस किया है, तो इसलिए मैंने उनको यहाँ पर नहीं रखा है। अगर आपके पास कोई पुस्तक है तो आप वहाँ से उस चीज़ को देख सकते हैं कि वो क्या मानते हैं इस संबंध में, साधारणीकरण के संबंध में। मैं आपको सिर्फ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वही बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि यूजीसी नेट की परीक्षा में लगभग इतना पूछा गया है, लेकिन फिर भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जो बाहर से बाहर से तो क्या मतलब जो चीज़ें इनसे जुड़ी हुई हो उन पे भी फोकस किया जा सकता है। तो आप एक बार जो भी आपके पास पुस्तकें हैं उनको ज़रूर देख लीजिएगा। इसके अलावा और भी मत हो सकते हैं, वो भी आप एक बार देख लेना। तो यहाँ पर साहित्य दर्पण के रचयिता आचार्य विश्वनाथ ने विभावों के साधारणीकरण के साथ पाठक या आश्रयदाता सॉरी आश्रय का तादात्म्य भी आवश्यक माना है। तो देखिए ये चीज़ किसने मानी है, ये मानी है आचार्य विश्वनाथ ने। क्या है कि विभावों का साधारणीकरण तो होता ही होता है, इसके साथ साथ पाठक या आश्रय का तादात्म्य भी आवश्यक माना गया है कि दोनों में क्या होना चाहिए, तारतम्य बैठना चाहिए। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपका जो अभिनेता है, है ना, वो कर रहा है लेकिन उसका जो श्रोता है या दर्शक है वो उस चीज़ में तारतम्य नहीं बिठा रहा है, तो वो साधारणीकरण नहीं माना जा सकता है। तो ये कौन मानते हैं, ये आचार्य विश्वनाथ मानते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को भी आपने याद रखना है। तो ऐसा मानते समय इन्होंने अनुभावना और संचरण नामक दो नई प्रक्रिया स्वीकार की हैं। तो ये देखिए, ये प्रश्न भी बन सकता है कि अनुभावना और अनुभावना और संचरण नामक दो नई प्रक्रिया किसने स्वीकार की हैं साधारणीकरण के संबंध में। तो ये है आपके आचार्य विश्वनाथ। और अनुभावना और संचारण से हम क्या समझते हैं, देखिए कि आपके जो इन्होंने क्या किया, इसको स्पष्ट करते हुए रसादि को जो आस्वाद योग्य बनाने की प्रक्रिया को अनुभावना कहा है। ठीक है, तो दो चीज़ें इन्होंने मानी कि आपका जो रसादि को आस्वाद योग्य बनाने की प्रक्रिया को अनुभावना कहा जाता है। दूसरा आती है आपका इसके बाद जो संचारण है, देखिए कि जो आपका रति आदि को रस रूप में लाने के लिए सम्यक रूप में चारण किए जाने को क्या कहा जाता है, संचारण कहा जाता है। तो रस रूप में लाने के लिए जो सम्यक रूप में चारण किए जाने वाले जाने को क्या कहा जाता है, संचारण कहा जाता है। तो ये दो चीज़ें आपने याद रख लेनी है। आगे देखिए, भट्टनायक ने जिसे भावकत्व व्यापार कहा है वही वास्तव में इनके द्वारा परिकल्पित अनुभावना की प्रक्रिया है। तो इस चीज़ से आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा कि भट्टनायक ने जिसको क्या कहा, भावकत्व व्यापार कहा। तो भावकत्व व्यापार में मैंने आपको पहले भी कहा दिया, कह दिया कि जो आपके जितने भी विभाव, अनुभाव, स्थायी भाव इत्यादि हैं वो साधारणीकृत हो जाते हैं। तो उनका साधारणीकृत होना ही क्या है, इन्होंने माना है, वही अनुभावना है। तो ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि भट्टनायक के भावकत्व व्यापार के समकक्ष या के समान किसने माना है अनुभावना को, ठीक है, तो वो है आचार्य विश्वनाथ, या भट्टनायक के समान विश्वनाथ ने किस चीज़ को माना है, वो है अनुभावना की प्रक्रिया। तो ये चीज़ भी यहाँ से इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपने थोड़ा बहुत याद रख लेना है। तो ये था आचार्य विश्वनाथ का मत आपका साधारणीकरण के संबंध में कि ये क्या समझते हैं। अब आगे अब हम देख लेते हैं, देखिए कि आपके संस्कृत के जो आचार्य हुए हैं पंडित राज जगन्नाथ, सबसे आखिर में हम इनको गिनते हैं, ठीक है। तो इन्होंने देखिए क्या कहा है कि साधारणीकरण की जगह दोष दर्शन की स्थापना इन्होंने की है। तो देखिए इनका जो दोष दर्शन माना जाता है वो लगभग लगभग क्या है आपका, जो आपका साधारणीकरण ही इन्होंने क्या माना है इसका है भाई, वो दोष दर्शन इनको सिर्फ थोड़ा सा इन्होंने नाम अलग कर दिया है, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, व्यंजना को स्वीकार करते हुए दोषों की अविच्छिन्नता को महत्व आवश्यक के महत्व को आवश्यक ये मानते हैं। तो देखिए इसमें कहने का मतलब क्या है कि जो आपके पंडित राज जगन्नाथ हुए हैं, इन्होंने अपने जो पूर्व के जो आचार्य थे उनके द्वारा जो स्वीकृत सामाजिक के आलंबन के साथ साथ इन्होंने क्या किया, तादात्म्य किया, जिसको हम अभेद भी कह सकते हैं, उसको स्वीकार किया, लेकिन साधारणीकरण की जगह इन्होंने क्या कर दिया, दोष दर्शन की स्थापना कर दी, ठीक है। हालांकि इनका जो दोष दर्शन है वो मूलतः क्या है, साधारणीकरण ही है, है ना। तो दोष दर्शन से इनका मतलब क्या था कि व्यंजनावृत्ति द्वारा सामाजिक को जो आपका आलंबन संदर्भित रति है, है ना, उसके भावों के बोध से है। तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। ये जो पूरा सिस्टम है, देखिए आगे इन्होंने लिखा है कि इस पूरी प्रक्रिया को वे दुष्यंत और शकुंतला के उदाहरण के माध्यम से समझाते हैं, ठीक है। तो दुष्यंत और शकुंतला के उदाहरण से ये कैसे समझाते हैं, देखिए ये कहते हैं कि आपके जैसे प्रेक्षागृह में बैठे प्रेक्षक या काव्य पाठक के मन में शकुंतला आदि ऐतिहासिक पात्रों के प्रति वही भाव उत्पन्न हो जाया करता है जो कि आश्रय दुष्यंत आदि के मन में रहा करता है। तो ये चीज़ कौन मानते हैं, देखिए जो आपके आचार्य पंडित राज जगन्नाथ हुए हैं, इन्होंने शकुंतला और दुष्यंत का उदाहरण दिया है कि जो आपके शकुंतला के लिए जो भाव हैं, ठीक है, वो जब पाठक के मन में ठीक वैसे ही आ जाते हैं जैसे दुष्यंत के हैं, तब समझिए कि आपका क्या हो गया, वहाँ पर साधारणीकरण उस चीज़ को माना जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ कौन मानते हैं, ये पंडित राज जगन्नाथ मानते हैं। इस चीज़ को आपने फोकस करना है कि किसने इसका उदाहरण दिया है दुष्यंत और शकुंतला का, तो वो पंडित राज जगन्नाथ ने दिया है। और आपके जो पहले हैं, देखिए आपका भट्टनायक है, या फिर आप यूं कहें कि सर्वमान्य जो दिया था वो राम आदि का अनु उदाहरण दिया जाता है इस Sadharnikarn के संबंध में। तो ये चीज़ें जो जो महत्वपूर्ण थी वो मैंने आपके बीच में रख दी। जो संस्कृत के प्रमुख आचार्य थे जिन्होंने इसके संबंध में बहुत सारी चीज़ें कही हुई हैं, तो फिलहाल वो इतनी ही थी। अब हम जो हिंदी के विद्वान हुए हैं देखिए, उन्होंने भी Sadharnikarn के ऊपर बहुत चीज़ें लिखी हैं। हालांकि मेनली मैंने यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपके पास तीन चीज़ें रख दी हैं कि इससे पहले जो हमने विश्वनाथ के बारे में पढ़ा, उससे पहले हमने अभिनव गुप्त के बारे में और भट्टनायक, इनकी जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। विश्वनाथ ने माना कि विभावादि का अपने पराये या आश्रय और सहृदय की भावना से मुक्त होना ही Sadharnikarn माना जाता है। तो अब जो आपके हिंदी के विद्वान हुए हैं देखिए, इनमें सबसे पहले आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार क्या है, आलम्बनत्व धर्म का Sadharnikarn होता है। तो ये चीज़ हम पहले ही पढ़ चुके थे कि जो पाश्चात्य विचारक बूचर हुए हैं उन्होंने भी क्या कहा है कि आलम्बनत्व धर्म का Sadharnikarn होता है। एंड उसके बाद आपके जो डॉक्टर श्याम सुंदर दास हुए हैं देखिए, उनके अनुसार सहृदय की चित्त का Sadharnikarn होता है। तो ये मानते हैं कि जब आपका सहृदय क्या हो जाता है, उसके चित्त का Sadharnikarn होता है कि उसके चित्तवृत्ति में मतलब वो चीज़ें हो जाती हैं जो पौराणिक पात्र की हैं और नट उसको सही तरीके से उसको क्या कर रहा है, प्रदर्शित कर रहा है, तो वहाँ पर आपके सह, जो सहृदय है उसके चित्त का Sadharnikarn हो जाता है। डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं कि कवि की अनुभूति का Sadharnikarn होता है। तो ये चीज़ बहुत बार परीक्षा में पूछी गई है कि अनुभूति का Sadharnikarn किसने माना है, तो ये डॉक्टर नगेंद्र ने माना है। तो हिंदी के खासकर ये तीन विद्वान विद्वानों की जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो इन्होंने कथन कहे हैं वही माने जाते हैं। और आचार्य जो श्याम सुंदर दास हुए हैं देखिए, उनके Sadharnikarn की व्याख्या करने से क्या बोलते हैं कि मधुमती भूमिका की इन्होंने परिकल्पना प्रस्तुत की है। तो इनकी आपकी आपको जो परिभाषाएं हैं वो आपके पास जो भी पुस्तकें हैं उसमें दी हुई दी होंगी। ये आपके पास कोई भी पुस्तक होगी वहाँ पर आपको ये मिल जाएंगी, तो आप एक बार उनको ज़रूर देख लीजिएगा। हालांकि परिभाषा से लेकर आज तक वैसे कोई प्रश्न नहीं पूछा गया है, लेकिन फिर भी बन सकता है, तो आप एक बार इनकी जो परिभाषाएं Sadharnikarn के संबंध में इन तीन विद्वानों ने दी हैं वो आप ज़रूर देख लें। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।